जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। क्या हाल चाल है आप लोगों के? तो भैया आज लेज़र की बारी है, क्योंकि जर्नल एंट्री हमारा लगभग लगभग कंप्लीट हो चुका है। अच्छा, जर्नल एंट्री में अभी एक टॉपिक आपका रह गया है, वो है आपका जीएसटी से रिलेटेड। तो पहले हम क्या करेंगे कि लेज़र को कंप्लीट कर लेंगे और आफ्टर कंप्लीटिंग द लेज़र फिर हम जीएसटी का जो पोर्शन है आपका, जिसमें आप इनपुट आउटपुट सीजीएसटी एसजीएसटी आईजीएसटी वाले कॉन्सेप्ट को समझेंगे, उसको भी हम क्या करेंगे आपको बता देंगे। लेकिन उससे पहले अभी हम आज बात करने जा रहे हैं वो भी किसकी, लेज़र की। लेज़र को हम लोग क्या कहते हैं हिंदी में, इसे हिंदी में कहा जाता है खाता वही। देखो बाबू ध्यान से समझो, अब जब आप बात करते हो अपने जर्नल एंट्री की, तो जर्नल एंट्री की जो रिकॉर्डिंग होती है, देखेंगे ज़रा ध्यान से, जब आप किसकी बात करते हो जर्नल एंट्री की, तो जर्नल एंट्री की जो रिकॉर्डिंग होती है वो रिकॉर्डिंग होती है आपकी बाउचर के माध्यम से। और बाउचर को ही हम लोग सोर्स ऑफ डॉक्यूमेंट भी कहते हैं, या जिसे आप ये भी कह सकते हो कि एविडेंस ऑफ ट्रांजेक्शन भी आप कह सकते हो। अगर किसी ने पूछा कि व्हाट इज़ द बाउचर, तो आप सीधा एक लाइन ज़रूर लिख लीजिएगा जो मैं अभी बोल रहा हूँ। क्या लिखेंगे, evidence of the transaction. Evidence of transaction का मतलब क्या है कि जो आप ट्रांजेक्शन कर रहे हो उस ट्रांजेक्शन का प्रूफ आपका कौन देता है, बाउचर देता है। क्लियर हो गया बेटा। अब इसी बाउचर की सहायता से आप क्या करते थे, जर्नल एंट्री करते थे। After completing the journal entry आपका जो नेक्स्ट स्टेप है, जिसे हम क्या कहते हैं आपका लेज़र कहते हैं। ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं लेज़र। यानी अब डाटा जर्नल एंट्री से ट्रांसफ़र होगा कहाँ पे, लेज़र में ट्रांसफ़र होगा। और इस प्रोसेस को हम लोग नाम देते हैं आपका पोस्टिंग का नाम देते हैं। ठीक है, खतौनी जिसे कहा जाता है हिंदी में। अगर किसी ने पूछा, एक नंबर का सवाल आता है कि भैया डिफाइन द पोस्टिंग या व्हाट इज़ द पोस्टिंग, तो आप सीधा आंसर देना कि data is a transfer from the journal to ledger. ठीक है, तो वो आपका क्या कहलाता है, पोस्टिंग कहलाता है। अब इस पोस्टिंग की जब आप बात करते हो तो इस पोस्टिंग के लिए आपको सबसे पहले कुछ रूल को जानना पड़ेगा, कुछ स्टेप को आपको फॉलो करना पड़ेगा। और जो रूल मैं आपको बता रहा हूँ, इस रूल को बहुत ध्यान से समझिए आप, क्योंकि अगर आप ये रूल समझ लेंगे तो आप लेज़र को भी अच्छे से क्या कर लेंगे बेटा, समझ लेंगे। ठीक है, देखिए रूल नंबर वन क्या कहता है। रूल नंबर वन कहता है, मेरे साथ लिखिएगा, open ledger, open ledger account of each transaction, over open ledger account of each transaction.
क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है बेटा कि आप जो भी ट्रांजैक्शन करेंगे, जैसे हम यहाँ पे एक ट्रांजैक्शन लिख कर आपको दिखाते हैं। मैंने एक ट्रांजैक्शन लिखा cash account debit to capital account, cash account debit to capital account. अब देखिए पहला रूल क्या कहता है कि आपको हर ट्रांजैक्शन का लेज़र ओपन करना पड़ेगा। लेज़र मतलब भाई सीधी सी बात है, अगर आप यहाँ पर लेज़र ओपन करने की बात करोगे तो यहाँ पर कितने ट्रांजैक्शन आपको दिख रहे हैं? आप कहोगे सर ट्रांजैक्शन तो एक ही दिख रहा है, लेकिन ट्रांजैक्शन एक भले आपको दिख रहा है, लेकिन इसकी जो पोस्टिंग है बेटा वो दो पक्ष में हुई है, एक डेबिट है और एक आपकी क्या है, क्रेडिट है। यानी आपको यहाँ पर डेबिट वाले को भी ओपन करना पड़ेगा और आपको किसको ओपन करना पड़ेगा, क्रेडिट वाले को भी ओपन करना पड़ेगा। मतलब क्या है इसका सर? इसका मतलब ये है बेटा कि आपको कैश अकाउंट भी ओपन करना पड़ेगा और आपको साथ ही साथ क्या ओपन करना पड़ेगा बेटा, कैपिटल अकाउंट भी ओपन करना पड़ेगा। इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? पहले रूल का मतलब समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पहले रूल का मतलब समझ में आ गया। अब दूसरा रूल देखिए, देखो रूल नंबर टू क्या कहता है कि आप जिसका भी अकाउंट ओपन करेंगे, आप क्या करोगे, जिसका भी अकाउंट आप ओपन करोगे उसके अपोजिट साइड वाले को आपको ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। जिसका भी आप अकाउंट ओपन करोगे उसके अपोजिट साइड वाले को आपको क्या करना पड़ेगा, ट्रांसफ़र। इसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे सपोज करो कि आप लोगों की शादी है, ठीक है, तो अगर आपकी शादी है तो आप कार्ड अपने आप को दोगे या दूसरे को दोगे? दूसरे को दोगे। तो ठीक उसी प्रकार मान लीजिए कैश की शादी है, किसकी शादी है, कैश की शादी है, तो ये कार्ड किसको देगा, अपने आप को देगा या अपने अपोजिट वाले को देगा? अपने अपोजिट वाले को देगा, यानी किसको देगा, कैपिटल को देगा। पॉइंट क्लियर हो गया। और मान लीजिए कैपिटल की शादी है तो फिर किसको दिया जाएगा कार्ड, फिर कैश वाले को दिया जाएगा। इस बात को याद रखना बेटा, ठीक है। दूसरा रूल क्या कहता है, ट्रांसफर, ट्रांसफर डाटा, ट्रांसफर डाटा। अब यहाँ पे आप लिख लीजिएगा जर्नल एंट्री और यहाँ पे लिख लीजिएगा क्या, लेज़र। यानी जो डाटा जर्नल एंट्री में क्रेडिट होगा वो लेज़र में क्या हो जाएगा बेटा, डेबिट हो जाएगा।
और जो डाटा आपका जर्नल एंट्री में डेबिट होगा वो आपका किधर चला जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया बेटा? पॉइंट क्लियर हो गया। अब इसको समझने के लिए हम आपको दिखाते हैं ये वाला कैश Account. देखो जब आप, अ, लेज़र के फॉर्मेट की बात करते हो, थोड़ा सा पहले इस पे डिस्कस, डिस्कशन करेंगे। अभी मैंने आपको जर्नल एंट्री का भी फॉर्मेट बताया था। जर्नल एंट्री का फॉर्मेट कैसा था आपका? एक आपका डेट था, फिर आपका क्या था, पर्टिकुलर था, फिर आपका एलएफ था, और फिर आपका क्या था, डेबिट और क्रेडिट था। ठीक उसी प्रकार जब आप लेज़र की बात करोगे तो मैं यहीं पे बना दे रहा हूँ लेज़र का फॉर्मेट। जिसका भी आप Account ओपन करोगे उसका आप पहले नाम लिखोगे और इसको आप फिर दो साइडेड में बांटोगे। कितने साइड में बांटोगे? दो साइड में बांटोगे। एक साइड आपका डेबिट रहेगा और एक साइड आपका क्या रहेगा, क्रेडिट रहेगा। डेबिट साइड में भी जितना कॉलम है उतना कॉलम क्रेडिट साइड में भी होगा, यानी डेट, पर्टिकुलर, डेट हो गया, पर्टिकुलर हो गया, फिर क्या हो गया आपका बेटा, बाउचर नंबर। ठीक है, क्या हो गया आपका बाउचर नंबर, या इसे आप जे एफ भी लिख लिखते हैं कुछ लोग, कुछ किताबों में ये, अ, वी एन भी लिखा रहता है और कुछ किताबों में जे एफ भी लिखा रहता है। जे एफ यानी जर्नल फोलियो। ठीक है, फिर उसके बाद ये हो गया आपका क्या, अमाउंट, ये हो गया आपका डेबिट साइड कंप्लीट। तो डेबिट साइड में कितने कॉलम आपको देखने को मिल रहे हैं ज़रा बताइए मुझे। एक आपका डेट हो गया, दूसरा पर्टिकुलर हो गया, फिर वी एन यानी जे एफ, और फिर आपका क्या अमाउंट, यानी एक, दो, तीन और चार। ठीक उसी प्रकार से अब आप क्रेडिट साइड में भी यही करेंगे। पहला क्या हो जाएगा आपका डेट, देन क्या हो जाएगा आपका पर्टिकुलर, देन फिर क्या हो जाएगा आपका, या आप चलो जे एफ ही लिखो बी एन हटाकर, और फिर उसके बाद आपका क्या हो जाएगा रुपया। ठीक है, मैं यहाँ पे जे एफ यहाँ पे भी लिख रहा हूँ। ठीक है बेटा, अब देखिए ये, अ, फॉर्मेट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? फॉर्मेट समझ में आ गया। अब देखो मैंने क्या कहा था आपको कि अगर आप कैश का Account ओपन कर रहे हैं तो आप अपोजिट किसको भेजोगे, कैपिटल को भेजोगे। और कैसे भेजोगे ये देखो, जो आपका जर्नल एंट्री के क्रेडिट में रहेगा वो लेज़र के किस में चला जाएगा, डेबिट में चला जाएगा। और वो जो जर्नल एंट्री के डेबिट में है वो लेज़र के किस में चला जाएगा, क्रेडिट में। अब जरा चेक करो, यहाँ पे आप कैश Account ओपन किए हो तो ट्रांसफ़र किसको करोगे आप, कैपिटल को। ट्रांसफ़र किसको करोगे, कैपिटल को। और कैपिटल यहाँ पे जर्नल एंट्री में किस साइड है, क्रेडिट साइड है। तो बेटा लेज़र में किस तरफ चला जाएगा, डेबिट साइड। और डेबिट की शुरुआत हमेशा किससे करेंगे, टू से। और क्या लिखेंगे, टू कैपिटल। ठीक है बेटा, टू कैपिटल। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया, पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। अब ठीक उसी प्रकार जब आप कैपिटल Account बनाओगे, जब आप क्या बनाओगे, कैपिटल Account, देखो चलो जल्दी से बनाओ। डेट हो गया, particular J F amount, date particular J F amount. अब ज़रा बताओ मुझे, कैपिटल के अपोजिट कौन है बेटा? कैपिटल के अपोजिट कौन है? कैश है। और कैश यहाँ पे किस साइड है? डेबिट। तो ये लेज़र में किधर जाएगा आपका? क्रेडिट। और क्रेडिट की शुरुआत हमेशा किससे होती है? बाई से होती है। ठीक है बेटा, किससे होती है? बाई से होती है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? बाई कैश। बताओ बाबू, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई समस्या तो नहीं? तो देखो ये बहुत, यही एक नॉर्मल सा रूल है, इसके आगे कुछ नहीं है। बस इसके आगे एक चीज़ बचती है, वो है आपकी क्या? बैलेंसिंग निकालना। तो वो बैलेंसिंग निकालना हम बाद में सीखेंगे, लेकिन सबसे पहले अभी हम आपको ट्रांसफरिंग एक बार और करते हैं, यानी क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन के बाद फिर क्या करते हैं? लेज़र करते हैं। बात क्लियर हो गई? इससे ज़्यादा लेज़र में कुछ भी नहीं है। क्लियर हो गया बेटा? चलो अब मैं आपको कुछ हाइपोथेटिकल एग्जांपल देता हूँ, और हाइपोथेटिकल एग्जांपल के बाद हम पहले जर्नल एंट्री करेंगे एंड देन आफ्टर क्या ओपन करेंगे बेटा? लेज़र ओपन करेंगे। अच्छा एक चीज़ और मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ आपको, नोट दे के आप लोग लिख लीजिएगा, कहीं पे नोट दे के लिख लीजिएगा। जो Account ओपन होगा, जो Account एक बार ओपन हो गया है, नोट दे के आप लोग लिखिए, जो Account एक बार ओपन हो गया है, हाँ हिंदी में लिखिए, जो Account एक बार ओपन हो गया है वह दोबारा ओपन नहीं किया जाएगा, वह दोबारा ओपन नहीं किया जाएगा। ठीक, एक दूसरा नोट दीजिए, जिस ट्रांजैक्शन का Account ओपन किया गया है, हाँ दूसरा, दूसरा है, जिस ट्रांजैक्शन का Account ओपन किया गया है उसके अपोजिट साइड वाले को ट्रांसफ़र किया जाएगा। ठीक है, उसके अपोजिट साइड को, उसके अपोजिट साइड वाले को ट्रांजेक्शन, उसके अपोजिट साइड वाले को ट्रांसफ़र किया जाएगा। ठीक है बेटा, चलो एक क्वेश्चन मेरे पास ऑलरेडी ये है, ठीक है, नया क्वेश्चन करने की क्या ज़रूरत है जब है क्वेश्चन अपने पास। देखिए, लेकिन इसका लेज़र बहुत लंबा बनेगा, याद रखे रहना। चलो एक काम करते हैं, शुरुआत के पाँच ठो कर लेते हैं, ठीक है, शुरुआत समझने के लिए पाँच ठो कर लेते हैं। देखिए सबसे पहला आपका क्या है, आप बताइए मुझे, ज़रा ध्यान से बताइए मुझे, कितने Account ओपन किए जाएंगे। देखो कैश का Account ओपन किया जाएगा, हाँ या ना? हाँ किया जाएगा। कैपिटल का Account ओपन किया जाएगा? किया जाएगा सर। क्या फर्नीचर का Account ओपन किया जाएगा? हाँ। क्या कैश का किया जाएगा? नहीं किया जाएगा। क्यों नहीं किया जाएगा? हाँ, क्योंकि ये ऑलरेडी क्या है, ओपन है। बात समझ में आ गई बेटा। फिर उसके बाद परचेज का Account ओपन किया जाएगा? हाँ किया जाएगा। कैश का किया जाएगा क्या? नहीं, क्योंकि ये ऑलरेडी ओपन है। ठीक उसी प्रकार से ज़रा बताइए, परचेज का ओपन किया जाएगा? नहीं किया जाएगा, क्योंकि ये ऑलरेडी क्या है, ओपन है। फैंसी स्टोर का किया जाएगा? सर किया जाएगा, क्योंकि अभी तक ये ओपन नहीं किया गया था। अब बताइए, फैंसी स्टोर का ओपन किया जाएगा? नहीं किया जाएगा, क्योंकि ओपन हो चुका है। परचेज रिटर्न का किया जाएगा? हाँ सर किया जाएगा, क्योंकि ओपन नहीं हुआ है। समझ में आ गई बेटा। ठीक उसी प्रकार आगे देखेंगे, फिर से आइए, फैंसी स्टोर का ओपन किया जाएगा? नहीं किया जाएगा सर। कैश का ओपन किया जाएगा? नहीं किया जाएगा। डिस्काउंट का ओपन किया जाएगा? सर किया जाएगा। समझ रहे हो कि नहीं कर रहे हो? समझ रहे हो। फिर उसके बाद मंगलम का बताइए, मंगलम का ओपन किया जाएगा? किया जाएगा। सेल का ओपन किया जाएगा? हाँ किया जाएगा। ड्राइंग का किया जाएगा? किया जाएगा। कैश का नहीं किया जाएगा। फिर मॉडर्न टेक्सटाइल ओपन किया जाएगा? कैश का नहीं, डिस्काउंट का नहीं, वेरी गुड। फिर उसके बाद परचेस का नहीं, मॉडर्न टेक्सटाइल का नहीं, गुड बेटा। फिर उसके बाद कैश का नहीं, डिस्काउंट का नहीं, मंगलम का नहीं। देख रहे हो, मतलब जो चीज़ें जो चीज़ें जो Account आप ओपन कर चुके हैं दोबारा उसको ओपन करने की आवश्यकता नहीं है, ना अब इसका ना फिर इसका। और इसमें भी देखो, इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं। अब देखिए इसमें हाँ हाँ ठीक है, ये नहीं, समझ में आ गया। डेप्रिसिएशन का हाँ, इसका नहीं। बात समझ में आ गई बेटा, ठीक है। तो चलिए फिर बनाते हैं। सबसे पहले किसका बनाते हैं बेटा आपका, ठीक है, तो कैश का बनाते हैं सबसे पहले, कैश Account.
Date, particular, left, voucher number, date. सबसे ज़्यादा इसमें जानते हो क्या आपको परेशान करेगा? लाइन खींचना। ठीक है, देखो एक चीज़ और बता दूं मैं, कैश का Account बेटा बड़ा ही बनाइएगा और कैपिटल का छोटा बनाइएगा, क्योंकि कैपिटल में ज़्यादा ट्रांजेक्शन नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा कैपिटल का दो या तीन लाइन बनाइएगा बस। हाँ, लेकिन कैश का आपको ज़्यादा बनाना पड़ेगा, कम से कम दस लाइन, या फिर आप गिन लीजिए कि कितनी बार कैश आया है। अभी हाँ ना हाँ ना कर रहे थे ना, उसी समय गिन लिए होते। कैश हो गया, कैश है, कैश के बाद फर्नीचर। अच्छा, कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनको आप बेटा स्केल भी दे दो तो भी, तो भी उनकी कॉपी में नागिन जरूर नाचेगी। ठीक है, फर्नीचर हो गया, फर्नीचर के बाद अगला क्या था? परचेज। वही तो कह रहा हूँ, मतलब बिना कॉपी में नागिन बनाए चैन कहाँ है। दीपा बेटा वही पानी लेते हैं। परचेज हो गया, परचेज के बाद अच्छा फैंसी स्टोर भी बनाना है। हाँ हाँ, fancy store account, fancy store हो गया, then purchase return, Purchase return account. हाँ हाँ, चलो बेटा यहाँ तक पोस्टिंग पहले कर लेते हैं। चलो। चलो बेटा आओ देखते हैं फटाफट। देखिए देखो सबसे पहले कैश वाला देखो। हाँ एक चीज़ देखो, आ, मैं यहाँ पे पर्टिकुलर डेट पर्टिकुलर नहीं लिख रहा हूँ, आप लोग लिख लीजिएगा ज़रूर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपका क्या है, कैश Account बना रहे हैं हम। चलिए वन बाई वन खड़ा करते हैं सबको, पूछते हैं, ठीक है। चलो कौन खड़ा होगा? चलो मानसी, मानसी खड़े हो बेटा। कैश Account बना रहे हो, किसको ट्रांसफ़र करोगे, पहला सवाल। देखो जब आप लेज़र करना तो सबसे पहले यही पूछना, किस को ट्रांसफ़र करना है, ट्रांसफ़र करना है। तो इसका आंसर क्या है बेटा, अपोजिट वाले को। इसका आंसर क्या है, अपोजिट वाले को, है ना बेटा। तो कैश Account बना रहे हो तो अपोजिट वाला कौन है आपका, बताइए। कैपिटल को ट्रांसफ़र करेंगे, गुड। तो कैपिटल अब देखो कैसे ट्रांसफ़र करेंगे, जो जर्नल एंट्री में दूसरा क्वेश्चन सवाल, सवाल क्या पूछेगा आप, किस साइड किया जाए, किस साइड ट्रांसफ़र किया जाए।
ठीक है, चलिए तो आ, किस साइड ट्रांसफ़र किया जाए बेटा? देखो जर्नल एंट्री में अगर ये किस साइड है, क्रेडिट है, तो लेज़र में किधर चला जाएगा? डेबिट। यानी यहाँ पे क्या लिखेंगे बेटा हम? टू कैपिटल, टू कैपिटल। ठीक है बेटा, कितने रुपए से आपका? पचास हज़ार रुपये से। समझ में आ गया? चलो कैपिटल वाला भी बता दो। अब कैपिटल के अपोजिट में कौन है आपका? कैश। कैपिटल, भाई सवाल यही है ना कि किसको ट्रांसफ़र करना है, तो कैपिटल के अपोजिट में कौन है आपका? कैश। अब कैश किस साइड है आपका, डेबिट साइड या क्रेडिट साइड? हाँ, डेबिट में है तो ये किधर चला जाएगा? क्रेडिट में। यानी एक तारीख को यहाँ पे क्या लिखेंगे? बाई कैश, और कितना लिखेंगे बाबू? पचास हज़ार। समझ में आ गया बेटा? चलो वेरी गुड, बैठो। चलो अब अगला, अगला खड़े हो जाओ, अगले पर्सन खड़े हो भाई, क्या नाम है इनका? तुम खड़े हो प्रियांशु। चलो अगला कौन है आपका? फर्नीचर। तो फर्नीचर का लेज़र बना रखा है हमने, ठीक है। तो फर्नीचर Account है, तो किसको ट्रांसफ़र करोगे आप? कैश को। तो कैश इधर किस साइड है आपका? क्रेडिट साइड है, तो इधर किधर भेजेंगे? डेबिट साइड में। यहाँ क्या लिखेंगे? टू कैश। ठीक है बेटा, ये दो तारीख को ना, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका? छः हज़ार। वेरी गुड। चलो अब दूसरा ट्रांसफ़र कौन है आपका? दूसरा Account कौन सा है आपका? दूसरा Account है आपका कैश Account. अरे कैश वाला भी तो है बेटा, हर ट्रांजेक्शन को दो बार भेजना है, याद रखे रहना, ठीक है। फिर क्या है आपका? कैश। कैश Account बना ही रखे हो, तो बताओ कि, किसको भेजोगे? फर्नीचर वाले को। यहाँ डेबिट में है तो यहाँ किधर चला जाएगा? वेरी गुड, यहाँ चला जाएगा क्रेडिट में। क्या लिखेंगे? By furniture, by furniture account, और कितना आपका? छः हज़ार। और मैं आपको एक चीज़ और बताऊं बेटा, यहाँ पे भी वही रूल लग रहा है जो रूल मैंने आपको बता रखा है। क्या? Assets debit, liability credit, capital credit, income credit, expense debit. पूछो कैसे? देखो कैश आपके लिए क्या है? एसेट्स है। तो एसेट्स का जब बैलेंस बढ़ेगा तो उसे क्या करेंगे? डेबिट ना। तो कैपिटल की वजह से बैलेंस बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है? देखो डेबिट साइड में कैपिटल लिखा है कि नहीं लिखा है? और कैश अगर घटता है तो उसे किस साइड लिखते हैं हम लोग? क्रेडिट साइड। तो देखो कैश फर्नीचर के रूप में जा रहा है, पैसा जा रहा है फर्नीचर के रूप में ना, तो उसे किस साइड हमने लिखा है? क्रेडिट साइड लिखा है। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? कैपिटल वाला भी देखो, कैपिटल में मैंने क्या बताया था, जब बैलेंस बढ़ता है तो हम किधर लिखते हैं, क्रेडिट या डेबिट? क्रेडिट लिखते हैं। तो देखो कैपिटल का बैलेंस क्रेडिट साइड लिखा है कि नहीं लिखा है। और उसके बाद अगला देखो फर्नीचर, फर्नीचर तुम्हारी एसेट्स होती है ना, और एसेट्स होती है तो देखो बढ़ रही है तो किस साइड लिखा गया है? डेबिट साइड लिखा गया है। यानी वहाँ जर्नल एंट्री का जो रूल था वो भी यहाँ पे क्या हो रहा है, लागू हो रहा है। समझ में आ गया बेटा? चलो बैठ जाओ। चलो अगले पर्सन खड़े हो जल्दी से।
अगले वाले जल्दी से खड़े हो। चलो खुशबू, आ, तुम बताओ मुझे आ, बेटा तीसरी एंट्री बताओ। अब तीसरी एंट्री में क्या है आपका? पर परचेज है, तो परचेज Account बनाए कि नहीं बनाए? बनाए सर। चलो बताओ परचेज में किसको ट्रांसफ़र करें? कैश को ट्रांसफ़र करें। कैश को किस साइड ट्रांसफ़र करें? डेबिट साइड। तो यहाँ पे तीन तारीख को लिखेंगे टू कैश, कितना लिखेंगे बेटे? बारह पाँच सौ, ठीक है। और दूसरा बताओ, अब परचेज वाला हो गया, अब अपोजिट कौन है आपका? कैश। तो कैश का लेज़र खोले हो कि नहीं खोले हो? ये खुला है। तो अब बताओ परचेज किस साइड जाएगा बेटा? देखो गलत बात है, पड़ोसी बताओ नहीं, हाँ बताओ नहीं यार, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखेंगे? बाई परचेज। देखो कोई मेहनत कर रहा है तो उसे करने तो दो, धीरे से बता दे रहे हो उसका भी मोरल डाउन हो जाएगा, ठीक है। चलो बैठ जाओ बेटा, गुड। चलो अब अगले पड़ोसी खड़े हो जल्दी से। चलो बेटा ये वाला परचेज हो गया हमारा। अब चलो फैन परचेज अगला बताओ, फैंसी वाला। देखो परचेज Account बना रखे हो आप ना, तो परचेज Account ये रहा। चलो बताओ किसको ट्रांसफ़र करेंगे हम? फैंसी स्टोर को, किस साइड? डेबिट साइड। तो यहाँ पे चार तारीख को हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे? टू, किस साइड लिखेंगे? डेबिट साइड ना, टू फैंसी स्टोर, ठीक है बेटा, टू फैंसी स्टोर कितना बेटा? चौदह हज़ार ना, चौदह हज़ार। अब फैंसी स्टोर भी बना है, हाँ सर बना है, ये रहा। तो अब देखो यहाँ पे अपोजिट में कौन जाएगा आपका? ये रहा ना, ये वाला। तो ये अपोजिट में परचेज है, तो ये किधर जाएगा आपका? क्रेडिट साइड ना बेटा। चार तारीख को क्या लिखेंगे? बाई परचेज, बाई परचेज कितना? चौदह हज़ार। बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, जल्दी बैठो, जल्दी बैठो। चलो पड़ोसी खड़े हो, खड़े हो बगल वाले। चलो बेटा अब ये वाली एंट्री देखेंगे, ठीक है। चलो देखो अब बताओ पहले किसका Account ट्रांसफ़र करेंगे हम? पहले Account किसका करें? फैंसी स्टोर का। तो फैंसी स्टोर खोल लिया मैंने। अब बताओ किधर साइड लिखें, क्या लिखें? डेबिट साइड में क्या लिखें? टू परचेज रिटर्न, डेट बताओ पाँच तारीख, तो टू परचेज रिटर्न बेटा कितना? पाँच सौ। समझ में आ गया? वेरी गुड। अब परचेज रिटर्न Account बना रखे हो, चलो बनाओ जल्दी से, ये बना दिया मैंने। तो अब अपोजिट में कौन जाएगा आपका? किस साइड जाएगा? क्रेडिट साइड जाएगा। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? पाँच तारीख को बाई फैंसी स्टोर कितना बेटा? पाँच सौ। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है ना? चलो ठीक है, पड़ोसी खड़े हो बगल वाले। अब इसके लिए मुझे पहले लेज़र बनाना पड़ेगा डिस्काउंट का, खाली देखो डिस्काउंट का बना लें पहले।
डिस्काउंट। बस एक मिनट का समय दीजिए भैया। तो जैसे लग रहा है भंडारे में पूड़ी जब ख़त्म हो जाए और न्योतारी खड़े रहें, वही हाल है। अरे सर जल्दी बताओ जल्दी बताओ, अरे रुक जाओ यार। चलो डिस्काउंट, चलो बेटा आ जाओ। अ, सबसे पहले किस में पोस्टिंग करें बेटा? फैंसी स्टोर में। फैंसी स्टोर ये रहा। तो ज़रा बताओ क्या क्या लिखें अब छः तारीख को? डेबिट साइड में कैश लिखेंगे, ठीक है, फैंसी स्टोर में, ठीक है, एक मिनट, छः तारीख को ये रहा, यही है ना, ये ना बेटा। अब यहाँ पे हाँ टू कैश कितना बेटा? अब देखो फंस गए यहाँ पे सर, फंस गए, कितना रुपया लिखें, कितना लिखें? ध्यान दीजिएगा, जो ट्रांसफ़र आप कर रहे हैं, जितने का आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं, जैसे आप यहाँ पे कैश ट्रांसफ़र कर रहे हैं ना, तो कैश कितने का ट्रांसफ़र कर रहे हैं? तेरह एक सौ, तेरह दो सौ तीस। ये तेरह पाँच सौ मत लिख दीजिएगा, जो अमाउंट आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं, जो ट्रांजेक्शन आप ट्रांसफर ट्रांसफ़र कर रहे हैं, उसके आगे का अमाउंट। जैसे आप ऐसे समझो, इसको याद रखने का एक तरीका कि जैसे मान लो शादी वाला एग्जाम्पल मैंने लिया था, मैंने कहा था कि ज-, आप अपने अपोजिट साइड वाले को न्योता दोगे, सही है? तो न्योता जब आप दोगे तो जितना रुपया वो मान लीजिए अब आपकी वो शादी में जब आएगा तो कुछ ना कुछ दक्षिणा देगा कि नहीं देगा, न्योता जिसे कहते हैं। और जब वो दोबारा आपकी शादी में आए, मतलब, अ, पहले तो वो आपकी शादी में आएगा, दोबारा आप उसकी शादी में जाएंगे, माफ़ करिएगा, दोबारा आप उसकी शादी में जाएंगे, तो बेटा एक बात बताओ, जितना उतना जितना उसने मुझे दे रखा है उतना तो मैं भी उसे दूंगा ना, ठीक है। तो ऐसे समझो आप। तो कैश का कितना है बेटा, कैश का कितना है तेरह हज़ार दो सौ तीस, तो यहाँ पे कितना लिखेंगे तेरह हज़ार दो सौ तीस, ठीक है। फिर उसके बाद अब लौट आइए आप किसमें, सबसे पहले अब कौन सा Account खोले, अब फैंसी तो हो गया हमारा, अब कौन सा करें, अब सबसे पहले कैश को उठाते हैं, ठीक है। कैश ये रहा हमारा, ये रहा कैश। तो अब बताइए कैश किस साइड जाएगा? देखो कैश के Account में हम किसको ट्रांसफ़र करेंगे, फैंसी को, है ना, और किस साइड ट्रांसफ़र करेंगे, क्रेडिट साइड। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे बेटा, बाई, बाई फैंसी स्टोर, और लेकिन कितना रुपया, ना ना ना, जितना न्योता मिला था उतना है, कितना करेंगे, तेरह दो सौ तीस, ठीक है बेटा, तेरह दो सौ तीस, ठीक है।
हाँ, लेकिन आप ये चेक करो, इस तेरह पाँच सौ में आपका दो सौ सत्तर डिस्काउंट का भी तो है, उसको काहे छोड़ रहे हो भाई, उसको न्योता नहीं दोगे क्या? ठीक है बेटा, अब क्या बस कैश हो गया ना, कैश हो गया ना। अब आगे बारी किसकी है, डिस्काउंट की। चलो डिस्काउंट का देखो बेटा, तो डिस्काउंट में अब बताओ किसको ट्रांसफ़र करना है, फैंसी को ना, डेबिट साइड या क्रेडिट साइड? क्रेडिट साइड। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाई फैंसी स्टोर, और कितना रुपया, दो सौ सत्तर रुपया। बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? दो सौ सत्तर समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो बस यही करना है, ज़्यादा कुछ इसमें नहीं करना है। समझ में आ गया? और मैं आपको एक चीज़ और बताऊं, हम्म, एक चीज़ और बताऊं, कभी-कभी क्या होगा ना बेटा, जैसे, अ, चलो अभी आखिरी में वो टोटल, टोटल करना सिखाता हूँ। हम्म, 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 हाँ, यही बारी है बेटा, उसको भी भेजता हूँ, उसको भी भेजना है, अभी डिस्काउंट वाले को भी भेजना है, ठीक है। छः तारीख को यहाँ पे फिर हम क्या लिखेंगे, टू डिस्काउंट, टू डिस्काउंट, और कितने से, दो सौ सत्तर से। अब एक काम करो ज़रा, देखो फैंसी स्टोर का Account है बराबर हो गया, देखो चौदह हज़ार का ख़रीदा था, पाँच सौ रिटर्न कर दिया था, तेरह दो सौ पचास हमने पे कर दिया, दो सौ सत्तर हमें डिस्काउंट मिल गया, यानी इधर भी चौदह हज़ार आ गया, इधर भी चौदह हज़ार आ गया। फैंसी स्टोर का खाता क्या हो गया बेटा, बराबर हो गया। तो यानी इसका कोई भी क्लोजिंग नहीं होगा। समझ में आया? कोई दिक्कत तो नहीं? चलो आगे बढ़ते हैं, चलो बैठ जाओ, अगले पड़ोसी खड़े हो। चलो आ, मंगलम का बनाना पड़ेगा ना, दोनों बनाना पड़ेगा। चलो चाहो तो एक मिनट के लिए बैठ लो, चाहो तो एक मिनट के लिए बैठ लो, मंगलम का बना लें, ठीक है। हम्म। आज सुबह मैं आ रहा था, आज मैं सुबह आ रहा था तो मैंने एक गाना सुना था, अपने ही गिराते हैं, अपने ही गिराते हैं नशे मंद पे बिजलियाँ। <laughs> लेकिन आखिरी में एक लाइन और भी कहता है, दोस्तों ने आके थाम भी लिया है, संभाल लिया है मतलब। चलिए चलिए बेटा ध्यान देंगे। चलो मंगलम बन गया मेरा। अब देखो मंगलम के अपोजिट में कौन है, ये रहा ना सतवां, सतवां। तो देखो मंगलम के अपोजिट कौन है बेटा, सेल। किधर जाएगा बेटे, डेबिट साइड। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू सेल। अमाउंट बेटा, अब अमाउंट है आपका कितना, हाँ नौ हज़ार छः सौ। वेरी गुड बेटा। उसके बाद अगला क्या है बेटा, सेल। तो सेल में किधर भेजेंगे इसको, हाँ बाई मंगलम नौ हज़ार छः सौ। बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बस बस यही कॉन्सेप्ट है यार, बस यही कॉन्सेप्ट है, इससे ज़्यादा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। चलो अब मैं आपको बैलेंसिंग निकालना सिखा देता हूँ, बाकी एंट्री को छोड़ देंगे, बैलेंसिंग निकालना सीखेंगे। हाँ देखिए बैलेंसिंग निकालने के लिए हम आपको दो पॉइंट समझाते हैं, ज़रा इसको जवाब दीजिएगा सभी लोग। जैसे बेटा एक तरफ ध्यान दीजिएगा, एक तरफ आपका सौ रुपया है और दूसरी तरफ आपका अस्सी रुपया है, ठीक है। एक तरफ सौ रुपया है, दूसरी तरफ अस्सी रुपया है। अगर दोनों साइड मुझे बराबर करना है तो कैसे करेंगे? अब कुछ बच्चों के दिमाग में आएगा सर बीस रुपया घटा दो। देखो घटाना नहीं रहेगा, बल्कि क्या करना रहेगा, जोड़ना रहेगा। यहाँ पे दो बीस रुपया जब जोड़ेंगे तो इधर भी कितना आ गया सौ, इधर भी आ गया क्या सौ, यानी ये आपका डेबिट और ये आपका क्या क्रेडिट। ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, अगर आपका डेबिट, अगर आपका क्या है बेटा डेबिट ज़्यादा है आपके किससे, क्रेडिट से, तो आपका डेबिट बैलेंस ही आएगा। आपका क्या आएगा, डेबिट बैलेंस आएगा। अब आप कहोगे सर क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है बेटा जो ज़्यादा है वही ज़्यादा रहेगा। मतलब क्या, जब आप इसको अगले साल ट्रांसफ़र करेंगे, ध्यान से सुनिएगा, ये जो बीस रुपया आया है ये बीस रुपया आपका क्लोजिंग बैलेंस है, कहो हाँ या ना, कहो हाँ या ना। अब ये क्लोजिंग बैलेंस अगली बार किस साइड लिखा जाएगा, डेबिट साइड में ही तो लिखा जाएगा भाई। क्रेडिट में क्लोजिंग बैलेंस आया था कि नहीं आया था? तो वो जब आप अगली बार ट्रांसफ़र करोगे तो किस साइड लिखा जाएगा, वो डेबिट साइड लिखा जाएगा। अब इसको समझाने के लिए हम आपको एक कैश वाला Account लेकर टैली कराते हैं, ठीक है। कैश वाला ज़रा देखो, देखो कैश वाला चेक करो, देखो कैश में देखो, देखिए बेटा प्लीज़, देखिए कैश में देखिए, अब पचास हज़ार रुपया आपका क्या है, डेबिट है, और ये आपका क्या है, क्रेडिट है। और आपको भी पता है कि डेबिट और क्रेडिट दोनों बराबर होना चाहिए, है ना। तो अब इधर बैलेंस पचास हज़ार है, इधर बैलेंस कितना है, ज़रा जोड़ के बताओ मुझे कितना है बेटा, इकतीस हज़ार सात सौ तीस रुपया। यानी कितने रुपए की कमी आ रही है बेटा, माइनस करो ज़रा जल्दी से, अट्ठारह हज़ार दो सौ सत्तर। तो बेटा यही आपका बाई बैलेंस सीडी, यानी सीडी का मतलब क्या होता है, कैरी डाउन। क्या होता है, कैरी डाउन। और ये आपका बैलेंस यहीं पे क्या हो जाएगा, पचास हज़ार इधर भी हो गया और पचास हज़ार आपका क्या हो गया, इधर भी हो गया। अब समझो ध्यान से, समझो ध्यान से। अब जब आप अगली बार इसको ट्रांसफ़र करोगे, मैंने अगर आपको याद हो तो मैंने एक चीज़ आपको बताई थी, जब आप ओपनिंग एंट्री करते हो तो ओपनिंग एंट्री आप कितने, अ, कितने ट्रांजेक्शन की करते हो, तीन ट्रांजेक्शन की ना। या तो आपका एसेट्स रहता है, ध्यान दो बेटा, या तो वो आपका एसेट्स रहता है, या तो लाइबिलिटी रहता है, या तो क्या रहता है, कैपिटल रहता है। इनकम और एक्सपेंस का आप नहीं ट्रांसफ़र करते, ओपनिंग ही नहीं होता, नहीं सॉरी क्लोजिंग ही नहीं होता उसका। अब देखिए ये जब आप इसको अगले साल ट्रांसफ़र करोगे तो यहाँ पे क्या लिखोगे, टू बैलेंस बीडी, बीडी मतलब ब्रॉड डाउन, बीडी मतलब क्या आपका ब्रॉड डाउन। और मैंने क्या कहा था, जो, जो साइड आपका ज़्यादा रहेगा वही साइड आपका शो करेगा, यानी आप इसे किस साइड लिखोगे, डेबिट साइड में ही तो लिखोगे। यही चीज़ तो मैं यहाँ पे आपको समझा रहा था, याद करो, ये रहा, यही तो मैं समझा रहा था कि जो आपका ज़्यादा रहेगा उधर ही आपका बैलेंस अगले साल ट्रांसफ़र होगा। ये देखो, ठीक है बेटा। और सर एक बात बताओ, मान लो क्रेडिट साइड अगर ज़्यादा हो तो बेटा बैलेंस किधर आएगा आपका, फिर बैलेंस कौन सा बचेगा, क्रेडिट्स बैलेंस आएगा। ठीक है, कैसे, आओ कैपिटल वाला देख लेते हैं। कैपिटल का बैलेंस क्या रहेगा, आओ चेक कर लेते हैं, काहे परेशान हो। ये रहा कैपिटल। अब देखो इधर डेबिट क्रेडिट साइड में पचास हज़ार है ना, तो यहाँ पे बैलेंस किधर आएगा, इधर तो कुछ आएगा ही नहीं, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, to balance C D, C D मतलब क्लोजिंग बैलेंस ना, या कैरिड डाउन पचास हज़ार, ये हो गया पचास हज़ार इधर और पचास हज़ार क्या आपका इधर। अब जैसे ही इसको आप अगले साल ट्रांसफ़र करोगे तो बैलेंस किस तरफ लिखोगे, क्रेडिट साइड या डेबिट साइड, तो यहाँ क्या लिखोगे, बाई By balance B D, किस तरफ बेटा, पचास हज़ार। बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो बस लेज़र यहीं पे आपका क्या हो जाता है, समाप्त होता है, इससे ज़्यादा कोई लेज़र नहीं है। समझ में आ गया? बाकी लेज़र की जो थ्योरी है वो हम अगली क्लास में आपको क्या कर देंगे, डिस्कस कर देंगे, जिसमें importance of ledger, merits of ledger, advantage of ledger, limitation of ledger, ये सारी चीज़ें आपको लेज़र के बारे में हम बता देंगे। तो खैर लेज़र का जो कॉन्सेप्ट है यहीं तक है। बाकी अब हम आपसे मिलेंगे कल यानी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। कोई भी चीज़ अगर आपको ना समझ में आई हो तो आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ एक चीज़ की और हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपको चीज़ें समझ में आती हैं तो लेक्चर को ज़रूर शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, लाइक करिए चैनल को। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको क्लास से रिलेटेड नोटिफिकेशन मिलती रहे। बाकी ख्याल रखिए अपना। जय भोलेनाथ।